गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सभी? सबसे पहले आप सभी को नौ वर्ष की ढेरों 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 शुभकामनाएँ। Happy new year to all of you. और आज फिर से आपका स्वागत है Mission Shikshan Samvad की पढ़ाई से प्रतियोगिता तक की शीट नंबर 23, जिसका आज टॉपिक है इंटरजेक्शन। तो इंग्लिश ग्रामर की शीट नंबर 23 इंटरजेक्शन में आप सभी का स्वागत करती हैं आपकी शालिनी कुशवाहा मैम। और आइए अब आज हम इंटरजेक्शन, जो कि आज का ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज़्यादा छोटा भी है पर मज़ेदार बहुत है। और हम शुरू करते हैं अपना आज का चैप्टर इंटरजेक्शन। जैसे कि आप देख रहे हैं स्क्रीन में आपको इंटरजेक्शन लिखा हुआ मिलेगा, जिसकी स्पेलिंग है I N T E R J E C T I O N, interjection. आइए समझ लेते हैं इंटरजेक्शन क्या होता है। पहले इंग्लिश डेफिनेशन, फिर Hindi definition. An interjection is a word used to express some sudden feeling of the mind. और इसको पहले इंग्लिश में समझ लेते हैं, फिर थोड़ा एक्सप्लेनेशन मेरी ओर से। इंटरजेक्शन वह शब्द है जिससे आकस्मिक प्रसन्नता, दुख, आश्चर्य या मन का कोई अन्य भाव प्रकट होता है। इंटरजेक्शन के अंत में संबोधन चिन्ह, जो आप ये देख रहे हैं, ये ऐसा चिन्ह जिसमें एक लाइन होती है, मेरी लाइन टेढ़ी हो गई, जिसमें एक सीधी लाइन होती है और नीचे एक डॉट लगा होता है, एक बिंदी लगी होती है। तो ये आपका इंटरजेक्शन का चिन्ह है। इंटर संबोधन चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। इंटरजेक्शन जैसा कि आपको एक्सप्लेनेशन से पता चल गया होगा, डेफिनेशन से पता चल गया होगा, संबोधन, किसी चीज़ को संबोधन करने के लिए हम कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनका प्रयोग करते हैं और वो एकदम से अनायास हमारे मुंह से निकल सक जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर कुछ शब्द आपको एग्जाम्पल के तौर पर दिए गए हैं, such as words as hello. जैसे मैंने आपको हमेशा ही जब भी इस कक्षा की शुरुआत की है तो मैंने आपको बोला है हेलो बच्चों, हाउ आर यू. तो आपका यहाँ इंटरजेक्शन हो गया हेलो, जैसे आके हम हिंदी में बोलते हैं नमस्ते। उसी प्रकार अलास, जब हम दुख प्रकट करते हैं तो अलास। उसी प्रकार जब हम बहुत खुश होते हैं तो हमारे मुंह से निकलता है हुर्रे हुर्रे।
और, और फिर कभी दुख प्रकट करने के लिए आह, आह, चोट लगती है तो आप कैसे बोलते हैं आह या फिर आउच। तो ये सारे आपके इंटरजेक्शन हैं, आर कॉल्ड इंटरजेक्शंस। इंटरजेक्शंस में एक्सप्रेस, इंटरजेक्शंस से क्या-क्या एक्सप्रेस हो सकता है आइए देखते हैं। जैसे कि जॉय, जॉय मीन्स आनंद, प्रसन्नता, खुशी, उसके लिए हम हुर्रा, हुस्सा ऐसे शब्दों का यूज़ करते हैं। ग्रीफ, दुख के लिए अलास, आह, ऐसे। ओह, ओह का यूज़ भी हम कभी कभी दुख के लिए करते हैं, ओह ये क्या हो गया, लेकिन सरप्राइज के लिए ज़्यादा यूज़ होता है। ओह हाँ, व्हाट, ऐसे हम जब बोलते हैं ना कि व्हाट, ये क्या कह रहे हैं आप, तो ऐसे में सरप्राइज मतलब आश्चर्य को प्रकट करने के लिए। और अप्रूवल या प्रेज, किस कोई कुछ अच्छा करता है तो उसके लिए हम क्या कहते हैं, ब्रेवो, शाबाश, bravo, you have done well. तो इस प्रकार से हम जॉय, ग्रीफ, सरप्राइज और प्रेज के लिए ये सभी शब्द, ये सभी वर्ड्स यूज़ करते हैं। इसके पश्चात अब हम आते हैं नेक्स्ट अपने Certain groups of words are also used to express sudden feelings of emotions. कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो हम यूज़ करते ही करते हैं, जैसे कि आह मी, बहुत दुख की संवेदना होती है ना, उसको यूज़, उसको प्रकट करने के लिए आह मी, बहुत दुख की बात है। वेल डन, बहुत अच्छा, शाबाश, इसके लिए यूज़ होता है। गुड ग्रेशियस, सौभाग्य की बात है, अरे वाह, वेरी गुड। फॉर शेम, हम किसी को नीचा दिखाने के लिए या फिर कुछ गलत कोई करता है तो हम उसके लिए कहते हैं कि ओह कितनी गलत बात है। इसी प्रकार ये कुछ इंटरजेक्शन आपको छोटे-छोटे क्लाउड्स में दिए गए हैं। हेप, वेल, आउच, वाओ, हाय, ओह, हुर्रा। और ये मैं देख नहीं पा रही हूँ, थोड़ा बड़ा करके देखती हूँ। ये, ये हमारा है ये, ये मीन्स अरे वाह, जैसे नहीं होता कुछ किसी चीज़ के लिए हम बहुत खुश हो गए तो उसके लिए ये।
इस प्रकार से आपने देखा, सबसे पहले हमने इंटरजेक्शन शब्द को जाना, फिर उसकी डेफिनेशन जानी इंग्लिश में, हिंदी में, साथ ही साथ कुछ एग्जाम्पल्स जाने। हम खुशी में, दुख में कौन-कौन से वर्ड्स का यूज़ करते हैं, हमने ये भी जाना। और कुछ ऐसे फ्रेजेस जाने जिनको हम अक्सर यूज़ करते हैं, तो जैसे ah me, well done, good gracious, for shame, और इंटरजेक्शन के कुछ स्पेशल वर्ड्स के विषय में जाना। अब हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। तो एक्सरसाइज में हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है। पहले तो क्वेश्चन का जो इंस्ट्रक्शन है वो पढ़ लेते हैं। Choose the correct option among the given words. जो आपके यहाँ पर वर्ड्स दिए गए हैं उनके, उनको देखकर आपको नीचे जो सेंटेंसेस दिए गए हैं उन, इनमें से ही चुनकर फिल करना है। तो देखिए, डैश शी इज डेड। अब दुख की बात है, डेड मतलब कोई एक्सपायर हो गया, मर गया, तो यहाँ पर हम लिखेंगे अलास, दुख की बात है, शी इज डेड, वह मर गई है। नेक्स्ट है we have won the game. तो इसके लिए हम हुर्रा, खुशी से झूम उठते हैं, तो बोलते हैं हुर्रे हुर्रा, हम गेम जीत गए। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास सेंटेंस है वेल डन। तो ब्रेवो, वेल डन, शाबाश, बहुत अच्छा किया, वेरी गुड, बहुत अच्छा किया। इसके बाद यहाँ पर है कपिल हाउ आर यू. जैसे मैं आपसे बोलती हूँ हेलो बच्चों, तो यहाँ पर बोला गया है hello Kapil how are you, तो आपका ये हेलो फोर्थ नंबर पर आ जाएगा। और अभी एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं क्योंकि नीचे चले जाएँगे तो इस, ये वर्ड्स आपको दिखेंगे नहीं। सबसे पहले अलास शी इज डेड, इसके बाद hurrah we have won the match, इसके बाद ब्रेवो वेल डन, शाबाश, बहुत अच्छा किया, और hello Kapil how are you. Next अब आपके पास सिर्फ एक बचा है, आपको पता चल गया कि जो भी आएगा उसमें व्हाट फिल करना है। तो आइए देखते हैं आगे सेंटेंस क्या आता है। Dash a beautiful scene it is. तो यहाँ पर आपको पहले ही पता चल चुका है कि यहाँ पर हमें व्हाट भरना है। What a beautiful scene it is, कितना सुंदर चित्र है, यह कितना सुंदर चित्र है, कितना सुंदर चित्र है। जब हम ऐसे बोलते हैं एक्सप्रेशन के साथ तो वो अब बहुत अच्छा लगता है। तो इस प्रकार से ये आपका ये शीट नंबर ट्वेंटी थ्री का ग्रामर पोर्शन कंप्लीट हो गया और फिर आपको दोबारा से दोबारा से या बार बार से आपको एक कॉम्प्रिहेंशन मिला है। कॉम्प्रिहेंशन में कुछ लाइंस में आपको ये स्टोरीज दी गई हैं, एक पूरा पैराग्राफ है और चित्र देखकर भी आप गेस कर पा रहे होंगे कि ये स्टोरी बहुत अच्छी होगी और बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव भी होगी। इसी प्रकार इसमें क्वेश्चन आंसर्स दिए हैं। स्टोरी पढ़ने के बाद आपको क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने हैं और अपनी मैम से इसके विषय पर बात करनी है। जहाँ नहीं समझ में आता मैम से पूछना भी है। यह स्टोरी पढ़ेंगे तो आपकी इंग्लिश भी इम्प्रूव होगी और साथ ही साथ आपकी समझ भी बढ़ेगी। तो ये रही आपकी शीट नंबर ट्वेंटी थ्री और नेक्स्ट वीक में फिर से आपके सामने आपकी मैम शालिनी कुशवाहा उपस्थित होंगी अगली शीट और अगले विषय को लेकर, आपके अगले सब्जेक्ट को लेकर। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। एक बार फिर से happy new year, take care, bye bye.